Hello friends, welcome to the YouTube channel study record. Friends, आज हम डिस्कस करने वाले हैं 16 मार्च 2019 के Current Affairs के ऊपर। फ्रेंड्स, हम लोग Current Affairs पर इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो Current Affairs का वेटेज है वो 10 से 15 क्वेश्चन हर एग्जाम की शिफ्ट में Current Affairs से पूछे जाते हैं। और अब जो Current Affairs का वेटेज हो गया हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है, इसलिए फ्रेंड्स हम Daily Current Affairs पर डिस्कस कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने पहली बार इस चैनल पर विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस तरीके के बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। और फ्रेंड्स, मैंने डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप की लिंक दे दी है, आप Telegram ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए, वहां पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ अवेलेबल मिल जाएगी। फ्रेंड्स, आज के सेशन हम डिस्कस करने वाले हैं 16 मार्च 2019 के Current Affairs के ऊपर। लास्ट वीडियो में हमने क्विज के क्वेश्चन को देखा था, उसका आंसर हमें डिस्कस करना था। तो क्विज का क्वेश्चन था, हाल ही में internet of things India congress कहां आयोजित की जाएगी? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए बेंगलुरु। बेंगलुरु इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स में सही आंसर किया है। Internet of things India congress 22-23 अगस्त 2019 से बेंगलुरु में आयोजित की जाएगी। कब आयोजित की जाएगी? 22-23 अगस्त 2019। तो ये भी आपको याद रखना है, कब आयोजित की जाएगी? अगस्त में 22 और 23 को बेंगलुरु में। और इसमें स्वास्थ्य सेवा, स्मार्ट शहर, विनिर्माण, ऊर्जा, साइबर सुरक्षा, कौशल एवं विकास, इंटरनेट ऑफ थिंग्स मानक और कृषि जैसे क्षेत्रों पर निगरानी शामिल होगी। और institution of engineering and technology की इंटरनेट ऑफ थिंग्स समिति ने चौथे संस्करण की घोषणा एक सम्मेलन में की। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका आंसर बेंगलुरु है। तो बेंगलुरु का है कर्नाटक में, तो कर्नाटक से रिलेटेड जो रिसेंटली Current Affairs है उस पर हम डिस्कस कर लेते हैं। Internet of things India congress Bengaluru में आयोजित की जाएगी, इसी पे हमने डिस्कस किया। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको अपडेट कर दिया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप कर्नाटक में आयोजित की जाएगी। एरो इंडिया 2019 कर्नाटक में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने बेंगलुरु में छात्रों के साथ संवाद नामक एक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया। फार्मास्यूटिकल और मेडिकल डिवाइस क्षेत्र में सम्मेलन बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने बेंगलुरु में मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है। कर्नाटक में केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग और नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने कौशल विकास कॉमन फैसिलिटी सेंटर का उद्घाटन किया। नेक्स्ट है, कर्नाटक में एक बड़ी आग ने 15,000 एकड़ जंगल को जला दिया। कर्नाटक जलामरुत नामक एक प्रमुख जल संरक्षण योजना शुरू करने के लिए तैयार है। अब फ्रेंड्स, हम कर्नाटक के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। कर्नाटक की जो कैपिटल है वो है बेंगलुरु। कर्नाटक के जो सीएम है वो है एच डी कुमारस्वामी और कर्नाटक के जो गवर्नर है वो है वाजुभाई रुदाबाई वाला। तो इतने पॉइंट आपको कर्नाटक से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। फर्स्ट पॉइंट है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 15 मार्च।
15 मार्च इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को उपभोक्ता अंतर्राष्ट्रीय द्वारा एक पहल के हिस्से के रूप में मनाया जाता है और यह राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी से प्रेरित था, जो 15 मार्च 1962 को अमेरिकी कांग्रेस को भेजे गए एक विशेष संदेश में उपभोक्ता अधिकारों के मुद्दे को संबोधित करने वाले दुनिया के पहले नेता थे। और विश्व उपभोक्ता दिवस 2019 का जो विषय है वो है ट्रस्टेड स्मार्ट प्रोडक्ट्स है। मैं यहाँ लिख देता हूं, आप नोट कर लीजिए, ट्रस्टेड स्मार्ट प्रोडक्ट्स। ठीक है फ्रेंड्स, एक बार और रिपीट कर देता हूं। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को उपभोक्ता अंतर्राष्ट्रीय द्वारा एक पहल के हिस्से के रूप में मनाया जाता है। यह राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी से प्रेरित था, जो 15 मार्च 1962 को अमेरिकी कांग्रेस को भेजे गए एक विशेष संदेश में उपभोक्ता अधिकारों के मुद्दे को संबोधित करने वाले दुनिया के पहले नेता थे। और विश्व उपभोक्ता दिवस 2019 का जो विषय है वो ट्रस्टेड स्मार्ट प्रोडक्ट्स है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में 2019 में स्थापित होने वाले transformative mobility and battery storage पर राष्ट्रीय मिशन का नेतृत्व कौन करेगा? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number D Amitabh Kant. Amitabh Kant इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत देश में स्वच्छ और स्थायी गतिशीलता पहल को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किए जा रहे transformative mobility and battery storage पर राष्ट्रीय मिशन का नेतृत्व करेंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद ही रखना है। 2019 में स्थापित होने वाले transformative mobility and battery storage पर राष्ट्रीय मिशन का नेतृत्व अमिताभ कांत करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और ये क्यों किया जा रहा है? क्योंकि देश में स्वच्छ और स्थायी गतिशीलता पहल को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में डीआरडीओ ने fire man portable anti tank guided missile का सफल परीक्षण कहाँ किया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number B Rajasthan. Rajasthan इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डीआरडीओ ने दूसरी बार राजस्थान रेगिस्तान की रेंज में man portable anti tank guided missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। तो ये भी आपको याद रखना है, M P A T G M, man portable anti guided missile. ठीक है फ्रेंड्स, और यह स्वदेशी रूप से विकसित कम वजन वाली फायर एंड फॉरगेट मिसाइल है और man portable anti tank guided missile को उन्नत एविएनिक्स के साथ state of the art imaging infrared radar seeker सहित उन्नत सुविधाओं के साथ शामिल किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपको याद रखना है। डीआरडीओ ने fire man portable anti tank guided missile का सफल परीक्षण राजस्थान में किया।
ठीक है फ्रेंड्स, अब राजस्थान इसका आंसर है, तो राजस्थान से रिलेटेड जो रिसेंटली Current Affairs है उस पर भी हम देख लेते हैं। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार जयपुर में शुरू हुआ। भारतीय नौसेना और रूसी संघ एरोस्पेस फोर्स जोधपुर में एविएंद्र 2018 अभ्यास आयोजित करेंगे, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने सरिस्का टाइगर रिजर्व के 10 किलोमीटर के दायरे में सभी खनन गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया। राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट उत्सव आयोजित किया जाएगा। अब फ्रेंड्स हम राजस्थान के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। राजस्थान की जो कैपिटल है वो है जयपुर। राजस्थान के जो सीएम है वो है अशोक गहलोत और राजस्थान के जो गवर्नर है वो है कल्याण सिंह। इतने पॉइंट आपको राजस्थान से याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में भारत ऊर्जा मॉडलिंग मंच के विकास पर भारत के साथ साथ किस देश ने पहली कार्यशाला का आयोजन किया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीति आयोग और United States Agency for International Development ने भारत ऊर्जा मॉडलिंग फोरम के विकास पर पहली कार्यशाला आयोजित की। किस किस ने आयोजित की है ये आपको याद रखना है। नीति आयोग और United States Agency for International Development, NITI Aayog और यूएसएआईडी, नीति आयोग और United States Agency for International Development ने भारत एनर्जी मॉडलिंग फोरम के विकास पर पहली कार्यशाला आयोजित की और इसमें विचारों, परिदृश्य योजना और भारत के ऊर्जा भविष्य पर चर्चा करने के लिए एक पेन हितधारक मंच के रूप में इसकी परिकल्पना की गई है। और दो दिवसीय कार्यशाला पैसिफिक नॉर्थवेस्ट नेशनल लेबोरेटरी के सहयोग से आयोजित की गई थी। तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका आंसर अमेरिका है, तो अमेरिका से रिलेटेड जो रिसेंटली Current Affairs है उस पर हम डिस्कस कर लेते हैं। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच वज्रकाया नामक सामरिक अभ्यास आयोजित किया गया। नेवाडा अपनी विधायिका में कुल महिला बहुमत वाला अमेरिका का पहला राज्य बन गया। नेक्स्ट है, अमेरिका के वैज्ञानिकों ने अंटार्कटिका से एक टेलीस्कोप को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। कैबिनेट ने लापता और शोषित बच्चों के बारे में रिपोर्ट तक पहुंचने के लिए भारत और अमेरिका के बीच समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी। नेक्स्ट है, भारत अमेरिका रणनीतिक सुरक्षा वार्ता के नौवें दौर में की गई प्रतिबद्धता के अनुसार भारत में छह अमेरिकी परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स हम अमेरिका के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। अमेरिका की जो कैपिटल है वो है वॉशिंगटन डीसी। अमेरिका की जो करेंसी है वो है यूएसडी, यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर, और अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है वो है डोनाल्ड ट्रंप। इतने पॉइंट आपको अमेरिका से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में आयोजित वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की उप समिति की बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number D, Shaktikanta Das. Shaktikanta Das इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की उप समिति की बैठक के अध्यक्ष आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास थे। अध्यक्षता किसने की है? आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने। ठीक है फ्रेंड्स, और बाजार नियामक सेबी, बीमा नियामक आईआरडीएआई और पेंशन फंड नियामक पीएफआरडीए के साथ साथ वित्त मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारियों ने अर्थव्यवस्था के सामने प्रमुख मुद्दों पर चर्चा की और उन्होंने राज्य स्तरीय समन्वय समिति के कामकाज की भी समीक्षा की। तो ये भी आपको याद रखना है। तो वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की उप समिति की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स, हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नवाचार और उद्यमिता महोत्सव का उद्घाटन कहाँ किया? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है option number B, Gujarat. Gujarat इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने गुजरात के गांधीनगर में नवाचार और उद्यमिता महोत्सव का उद्घाटन किया। गुजरात में कहां पर? गांधीनगर में। तो ये भी आपको याद रखना है, गुजरात के गांधीनगर में नवाचार और उद्यमिता महोत्सव का उद्घाटन किया। और नवाचार और उद्यमिता महोत्सव नव प्रवर्तनकर्ताओं के लिए पहचान, प्रदर्शन, सम्मान, इनाम, नवाचारों और पालक सहायक पारिस्थितिकी तंत्र के लिए एक पहल है। और इसका जो उद्देश्य है वो है संभावित हितधारकों के साथ संबंध बनाने के लिए नव प्रवर्तकों के लिए एक मंच प्रदान करना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका आंसर गुजरात है। तो गुजरात से रिलेटेड जो रिसेंटली Current Affairs डिस्कस किए हैं उस पर हम ध्यान दे देते हैं। केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने वडोदरा में भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय देश के लिए समर्पित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने one nation one card Ahmedabad में लॉन्च किया। नेक्स्ट है, स्टार्टअप रैंकिंग 2018 में गुजरात को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन राज्य चुना गया। वडोदरा आठवीं अंतर्राष्ट्रीय मैराथन की मेजबानी करेगा। अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव गुजरात में शुरू हुआ। सामान्य श्रेणी में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में 10% आरक्षण प्रदान करने वाला पहला राज्य गुजरात बन गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Vibrant Gujarat global trade show का उद्घाटन गांधीनगर में किया, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, पुरातत्वविदों ने गुजरात में हड़प्पा सभ्यता के एक विशाल कब्रिस्तान की खोज की जिसमें 250 से ज्यादा कब्रें, ये हमने हाल ही में डिस्कस किया है। नेक्स्ट है, दीनदयाल विकलांग पुनर्वास योजना पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन गुजरात में आयोजित किया गया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है, आपको याद ही रखना है। अब फ्रेंड्स हम गुजरात के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। गुजरात की जो कैपिटल है वो है गांधीनगर। गुजरात के जो सीएम है वो है विजय रूपाणी और गुजरात के जो गवर्नर है वो है ओम प्रकाश कोहली। तो इतने पॉइंट आपको गुजरात से याद रखने हैं। चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, अर्जेंटीना के साथ कौन सा देश 2020 कोपा अमेरिका की सह मेजबानी करेगा? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है या मेक्सिको होगा।
तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number C Colombia. Colombia इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अमेरिका के साथ कोलंबिया 2020 कोपा अमेरिका की सह मेजबानी करेगा। दक्षिण अमेरिका के सत्तारूढ़ निकाय को C O N M E B O L द्वारा एक बार फिर से टूर्नामेंट की मेजबानी के लिए अमेरिकी प्रस्ताव को खारिज करने के बाद अर्जेंटीना और कोलंबिया 2020 कोपा अमेरिका की सह मेजबानी करने के लिए तैयार है और इस निर्णय के द्वारा आधुनिक कोपा अमेरिका युग में पहली बार टूर्नामेंट को दो देशों के बीच विभाजित किया जाएगा। C O N M E B O L, ये आपको याद रखना है। दक्षिण अमेरिका के सत्तारूढ़ निकाय C O N M E B O L द्वारा एक बार फिर से टूर्नामेंट की मेजबानी के लिए अमेरिकी प्रस्ताव को खारिज करने के बाद अर्जेंटीना और कोलंबिया 2020 कोपा अमेरिका की सह मेजबानी करने के लिए तैयार है। ठीक है फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स यहाँ अर्जेंटीना की बात हो रही है और कोलंबिया की बात हो रही है, तो दोनों के हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। अर्जेंटीना की जो कैपिटल है वो है ब्यूनस एयरस। अर्जेंटीना की जो करेंसी है वो है अर्जेंटाइन पेसो। अर्जेंटीना के जो प्रेसिडेंट है वो है मॉरिशियो मैक्री। अब फ्रेंड्स हम कोलंबिया के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। कोलंबिया की जो कैपिटल है वो है बोगोटा। कोलंबिया की जो करेंसी है वो है कोलंबियन पेसो और कोलंबिया के जो प्रेसिडेंट है वो है इवान ड्यूक मार्क्वेज। तो इतने पॉइंट आपको कोलंबिया से याद रखने। चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किसने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2019 के फाइनल में महाराष्ट्र को हराया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number A Karnataka. Karnataka इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के फाइनल में कर्नाटक ने महाराष्ट्र को आठ विकेट से हराया। कितने विकेट से हराया? आठ विकेट से हराया। कर्नाटक ने किसको हराया? महाराष्ट्र को हराया। और यह इंदौर के होलकर क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया था। कहाँ खेला गया था ये? इंदौर में खेला गया था। इंदौर में ही होलकर क्रिकेट स्टेडियम है। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन बनता है कि होलकर क्रिकेट स्टेडियम कहाँ है, तो वो इंदौर में है, मध्य प्रदेश में। ठीक है फ्रेंड्स, और ये भी क्वेश्चन बनता है कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, तो क्रिकेट से। और मयंक अग्रवाल ने इसमें नाबाद 85 रनों की पारी खेलकर कर्नाटक को अपनी पहली सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीतने में मदद की। तो पहली बार जीती है कर्नाटक सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ये भी आपको याद रखना है। एक बार और रिपीट कर देता हूं, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के फाइनल में कर्नाटक ने महाराष्ट्र को आठ विकेट से हराया और यह इंदौर के होलकर क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया था। और मयंक अग्रवाल ने 85 रनों की पारी खेलकर कर्नाटक को अपनी पहली सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीतने में मदद की। ठीक है मैम, चलिए अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में acute ratings and research board के गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number C S S Mundra. S S Mundra इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक्यूट रेटिंग्स एंड रिसर्च ने कहा है कि आरबीआई के पूर्व deputy governor S S Mundra को तत्काल प्रभाव से अपने बोर्ड में गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और एस एस मुंद्रा कौन है? आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर।
आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर हैं। एक्यूट रेटिंग्स एंड रिसर्च ने यह कहा है कि आरबीआई के पूर्व deputy governor S S Mundra को तत्काल प्रभाव से अपने बोर्ड में गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। नाम आपको याद रखना है एस एस मुंद्रा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में लंदन में एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार का विजेता किसे चुना गया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number D, Padmanabhan Gopalan. Padmanabhan Gopalan इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नो फूड वेस्ट के संस्थापक पद्मनाभन गोपालन को लंदन में एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार का विजेता चुना गया और उनकी पहल एक जियो मैपिंग प्लेटफॉर्म चलाती है जो उपयोगकर्ताओं को हंगर स्पॉट्स पर भोजन छोड़ने की अनुमति देता है। और यह अब तक चौदह शहरों में छह लाख पचास हजार से अधिक भोजन प्राप्त कर चुका है और मंच का उपयोग बारह हजार से अधिक स्वयं सेवकों द्वारा किया गया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। नो फूड वेस्ट के संस्थापक पद्मनाभन गोपालन को लंदन में एशियाई क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार का विजेता चुना गया और उनकी पहल एक जियो मैपिंग प्लेटफॉर्म चलाती है जो उपयोगकर्ताओं को हंगर स्पॉट्स पर भोजन छोड़ने की अनुमति देता है और यह अब तक चौदह शहरों में छह लाख पचास हजार से अधिक भोजन प्राप्त कर चुका है और मंच का उपयोग बारह हजार से अधिक स्वयं सेवकों द्वारा किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए अब देख लेते हैं हमारा आज का क्विज का क्वेश्चन। आज का जो क्विज का क्वेश्चन है, हाल ही में स्पेशल ओलंपिक वर्ल्ड गेम्स 2019 कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। आई होप फ्रेंड्स आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगा। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस तरीके के बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। और आपको वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you friends for watching, have a nice day, thank you.